हलो फ्रेंड्स वेलकम बैक तू माई चैनल फ्रेंड्स आज हम आपका बहुत बहुत स्वागत अपने चैनल के मात्वन से करते हैं और हमेशा ये कामना करते हैं कि आप स्वच्त रहें और मस्त रहें फ्रेंड्स आज हम आपको एक ऐसी रिमेडी सेयर करने जा रहे हैं जिसका परयोग करके आप अपने चेहरे को गोरा चिकना तता चमकदार बना सकते हैं आज की रिमेडी बहुत ही खास और इफेक्ट्यू है फ्रेंट्स आगे बढ़ने से पहले मेरी एक रिक्वेस्ट मेरा एक निवेदन जदी आप मेरे वीडियो पहली बार देखें तो प्लीज मेरे बने वेल आइकन को जरूरान कीजिए ता कि मैं जब भी कोई नया वीडियो अफ्लोड करूंगा तो उसका नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल जाएगा फ्रेंड्स आये जानते हैं कि इस रिमेडी में आपको किन किन चीज़ों का प्रयोग करना है और उनका इस्तेमाल आ आपके इस्कीन की चमक बढ़ाने के लिए बहुत ही बेनिफिस्यल होते हैं इसमें पाय जाने वाले प्रोटिंग तथा विटामिल आपके इस्कीन को सक्त भी बनाते हैं आपको कच्चे दूद की आउसरता मात दो चमच होगी इसके अतरिक आपको जो नेस्ट इंग्रेडि चमक दार बनाती है इसकी मात्रा आपको मात एक चमच में लेना होगा इसके अतरिक जो आपको एक सीज लेना है वह हल्दी पावडर हल्दी पावडर की विश्यश्टा तो आप जानते ही हैं कि यह आपके इसकीन से डेट सेल्स निकानने के लिए तथा दाग धबों तथा शाइयों को समाप्त करने के लिए बहुत ही बेनिफिशियल होती है और आप पे चहरे पर रंगत लाने के लिए बहुत ही कारगर्वती है इसकी मात्रा आपको मात्र एक चुटकी इसमे लेना है इसके अतरिक आपको एक जो लेना है वह है कोलगेट की मात्रा जादा नहीं जित कि जो गंदगी है उसको खीच करके बाहर निकाल देगा और आपका इसकी लाइटें तथा चमकदार होगा इसकी मात्र इतने ही लेंगे और इसके अत्रिक एक चीज और आपको लेना है वह है लेमन यानी लेमन अगर नीबू आपकी तवचा पर सही इसका जो है इफेक्ट नह ही करती है या आपके तुचा के लिए अगर यह लागदायक नहीं है तो आप इसके जगह पर आप रोज वाठर का भी प्रयोग कर सकते हैं नीबू का आपको ज्यादा इसकिमाल नहीं करना है मात्र दस से पंद्रव बून नीबू का इसमें नीचोड़ेंगे अब इन सभी चीजों को आप अच्छी कता से आपस में मिक्स करेंगे प्रेंट्स नीबू में विटामिन सी की घरपूर मात्रा पाई जाती है और नीबू क्लिंजर का काम गरता है आपके जो तुचा में गंदगी और मैल जमा होती है इसको साफ करने का काम गरता है अब इन सभी चीजों को मिक्स करके अब इसका प्रयोग आपको पैसे करना है फ्रेंट्स आईए हम आपको बताते हैं इस तरीके से आप फिंगर के मात्रों से लेंगे और अपने पूरे चेहे पर इसको अच्छे से अप्लाई करेंगे अप्लाई करके इसे कम से कम 20 मिनिट आईसे ही रहने देंगे 20 मिनिट के उपरांती से ठंडे पानी से दो करके साफ कर लेंगे फ्रेंट्स यदि आप इसका नियमित प्रयोग करते हैं तो आपके चेहे पर कजब का मिखार दोरा पनाएगा फ्रेंट्स आपकी तचा सत्त भी होगी आप हमेशा सस्त रहे मस्त रह कि रहे इन कामनाओं के साथ पिर मिलेंगे नेस्ट वीडियो में यदि आपको मेरी यह वीडियो पसंद आए तो प्लाइक शेयर और कमेंट जरूर कीजिए पिर मिलते हैं तब तक के लिए टेक केर और बाइबाए प्रेंट्स